तो सबसे पहले तो आपको हैपी न्यूएर आपको नौवर्स की हार्दीक सुभ कामना है होप करेंगे कि आप इस साल जॉब ले लेंगे और अपने लाइफ में सेटल होंगे हेल्दी वेल्दी रहेंगे यही कामना के साथ आज पहला वीडियो में शुरू कर रहा हूं तो ख़बर आए कि 16 तारिक को आ जाएगा यानि मातर 15 देज के बाद आपका रिजल्ट जो है एना मुझ हो जाएगा तो उसके तुरंत बाद मैंने 16 तारिक को मैंने वीडियो बना दिया कि भाई ऐसा नहीं होने वाल है कभी भी कि 15 दिन में डीएफ सी सी जाएगेल का रिजल् तो उसके बाद भी दो महीने के डिले मेंने बता है उसके बाद भर भर के कमेंट है मुझे और क्या कुछ नहीं कहा गया मुझे तो उसके बाद फिर भी मैंने एक महीने बाद एक डिले करके एक और मैंने वीडियो बना ही डाला इस पर कि देखो भाई अभी भी रिजल्ट मैं लगभग मी एक लेड़ महीने का समय है आपके पास रियर्ट आने के लिए ठीक है तो अब हला की एक लेड़ महीने बीच चुके हैं यानि मैंने इस टॉपिक पर लगभग में दो महीने हो गया है मैंने इस टॉपिक पर कोई भी वीडियो नहीं बनाया है क्योंकि आप लोग का रिस्पॉंस इतना ही बेकार था मैं क्या बता हूं आपको सपोर्ट करना चाहिए समझना चाहिए चीजों को कि यहां पर देखेंगे यह बात मैंने पिछली वीडियो में बताई है लेकिन इसमें कुछ ट्विस्ट है समझने वाली बात यहां पर यहां पो 2018 को था और रिजल्ट आया था 2018 2019 को यानि टोटल दो महीने पांच दिन बाद आपका रिजल्ट आ गया था लेकिन इस बार देखिए इस बार बोड ने मतलब सारी सीमाओं को पार कर दिया है यहां पर दिखेंगे तीन महीने चार दिन हो चुके हैं आपको एक्जाम के हुए हुए लेकिन अभी भी रिजल्ट का कोई अता पता नहीं है सभी लोग परसान है कि भाया कुछ तो निकाल दो बाई कुस्तो लेकिन यह कुछ भी नही निकाला है और रीजन मैं बताऊंगा रीजन क्यों नहीं निकाला है इसके लिए दो तीन वीडियोज हैं मेरे पास और अथेंटिक वीडियो में अपना व्यू रखूंगा और यह नहीं है कि मैं कमेंट कभी भी बन चाहिए आपका रिव्यू अच्छा हो बुरा हो मैं सब क सुनने की कोशिज करता हूं तो आप कमेंट बॉक्स कुला आप जरू बताइए कि क्या है मेरा विचार सही है कि नहीं चाहिए अगले वीडियो में बताऊंगा लेकिन इस वीडियो में समझ लीजी कि क्यों क्या कर रहा है ठीक है तो जब मैंने वेब साइट पे गया और दे का कलेंडर चिपका लिए थे अब मतलब यह देखे मुझे थोड़ा सा सप्राइज हुआ कि मतलब यह क्या कर रहा है बोड की 2022 कलेंडर किसी भी दुकान पर मिल जागे 2022 कलेंडर तुमको पोस्ट करने क्या जरूत है अब जो इसमें करामचारी है उनके लिए भाई तुम जा सारे में जुक में यहां पर क्या दिख रहा है कि अभी भी यह लोग वैकनशी कराने के सोपर लगे हुए है ठीक है वे चंब करना अभी इंधाम इड़ाने की प्रकिरीया अभी जाला रही है तो कब करेंगे कि आप चीज़ों को समझेंगे ठीक है मुझे कम से कम 50 लाइक दे दीजे इस वीड़िए ठीक है और सबसे पहले सबसे पहले तो इसको आप लोग का रिस्पॉंस यह तो यह जरूरी है तो मैं बोला कि नहीं आएगा और मैं बता रहा हूं रिजल्ट क्या इसमें वह प्रोसेस है कब लाइक कर दीजिए कर दीजिए और सबस्क्राइब कर दीजिए कोई सब्सक्राइब करता को यहां पहीं करते हैं विच्छी वीडियो देखते हैं देखते हैं उसी रफ्ता से चले कर दीजिए और बैल आइकन को प्रेस कर दीजिए और नेक्स्ट वीडियो को जरू इंतजार करेंगा मैं आपको एकदम एक्जेक्टली बताऊंगा कि क्या कुछ चल रहा है कब तक रिजल्ट आने की पूरी-पूरी संभावना है तो जुड़ रहिए हमारे साथ और देखते रहे हैं एक्जाम मेंट